हेलो एवरीवन, चलो देखते हैं मार्केट कहाँ मोमेंटम कर सकता है, हम कौन से डायरेक्शन में ट्रेड सकते हैं और क्या क्या चीजें हो सकती है। अभी फिलहाल के लिए हम मार्केट का सिचुएशन को देखते हैं तो आपको एक चीज ऑब्जर्व हो रही होगी कि काफी लॉन्ग टाइम से एक चीज मार्केट कॉमन पैटर्न बना रहा है। अगर आप वो चीज को ऑब्जर्व नहीं कर पा रहे हो तो मैं आपको दिखा देता हूँ, अच्छे से सुनिए। मार्केट एक तो चीज करता है, एक तो मार्केट क्या करता है, मार्केट बार बार सेलिंग प्रेशर क्रिएट करता है इंट्राडे में, बहुत हेवी सेलिंग प्रेशर क्रिएट करता है, लेकिन लास्ट टाइम पे मतलब लास्ट आवर पे मार्केट उस चीज को रिकवर कर जाता है। हमेशा सेलिंग प्रेशर क्रिएट किया, मार्केट नीचे चला आया, लास्ट आवर पे मार्केट ने वापस रिकवरी किया। ऐसे हर दिन होता है मार्केट में। मार्केट डाउन ओपन हुआ, सेलिंग प्रेशर क्रिएट हुआ, लास्ट टाइम पे मार्केट रिकवर करके ऊपर जाकर क्लोज कर गया। हर बार यहां पर सेम, यहां पर मार्केट किया, सेलिंग प्रेशर किया, मार्केट ऊपर जाकर क्लोज हुआ। So what is this momentum? आप इसको क्या बोलना चाहोगे, आप इसको क्या बोलोगे, या फिर आपके लैंग्वेज में उसको क्या बोलते हो, आप क्या इसको बोलते हो, एक्चुअली आपको क्या लगता है कि ये क्या सिनारियो है, ऐसे सिनारियो का आपको क्या बोलते हो, आप क्या बोलना चाहोगे? एवरीडे मार्केट एक ही पैटर्न फॉलो कर रहा है। मार्केट हर बार सेलिंग प्रेशर क्रिएट करता है, लेकिन जब भी मार्केट नीचे जाता है वापस यहां से बायर्स मार्केट में एड ऑन होते हैं, ये मार्केट में वापस बायर एड ऑन होते हैं, फिर से मार्केट को ऊपर करके मार्केट को पुश कर देते हैं और मार्केट एट the में जाकर ऊपर ही क्लोज कर जाता है लास्ट आवर पे। मतलब मार्केट में क्या आपको कॉमन क्या दिख रहा है कि सेलर्स मार्केट में बार बार एंट्री करने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन मार्केट को बार बार जितना भी लेके जा रहे हैं नीचे जैसे जाते हैं बायर्स ऐड होते मार्केट वापस ऊपर जाकर क्लोज कर जाता है। मतलब एक चीज कॉमन है कि मार्केट में सेलिंग प्रेशर का ज्यादा अभी तक यूज नहीं हो रहा है। लेकिन एक बात समझिए, मार्केट ऊपर जा रहा है, ऊपर जा रहा है, कितनी बार सेलर डोमिनेट कर पाएंगे और कितनी बार बायर्स डोमिनेट कर पाएंगे? बायर्स बार बार डोमिनेट कर रहे हैं, बार बार डोमिनेट कर रहे हैं और सेलर्स बार बार डोमिनेट कर रहे हैं, सेलर्स बार बार डोमिनेट कर रहे हैं। लेकिन इन दोनों में जीतेगा कौन? कौन जीतेगा? अभी फिलहाल के लिए हम धीरे धीरे कर कर ऊपर ही जा रहे हैं, मतलब बायर्स डोमिनेट कर रहे हैं। लेकिन बायर्स आपको कभी आपने ऐसा देखा है क्या कि बायर्स बहुत बड़ा मोमेंटम मार्केट को ऊपर लेके जा पा रहे हैं? ने काफी लॉन्ग टर्म से अगर देखा है क्या? नहीं देखा आपने, नहीं देखा आपने। क्यों? क्योंकि मार्केट ऊपर तो सडनली जाता है, सडन, लेकिन सेलिंग प्रेशर वापस आता है, फिर ऊपर जा रहा है। मतलब एक चीज है मार्केट, जैसे आपको सोचिए, मैं अभी जो बता रहा हूं ये डीप एनालिसिस बता रहा हूं, अच्छे से सुनिए। सोचो यहां से ये वन थाउजेंड रुपीज का लेवल था और मार्केट टू थाउजेंड रुपीज पे चला गया है रैली में, और टू थाउजेंड पे जाने के बाद मार्केट बस ऐसे ऐसे जा रहा है और मार्केट अब जो टाइम लगा रहा है, यहां पर जो टाइम लगा है वो लगभग मान के चलते पूरे एक महीने का टाइम लगा है मार्केट को ऊपर जाने के लिए। ये जो टाइम है यहां से यहां तक का ये जो टाइम है, और अब जो यहां पर टाइम लगा है ये भी एक महीने का ही है, ये भी पूरा वन मंथ ही है। लेकिन इस बार मार्केट कितना जा रहा है, टू थ्री डबल जीरो।
समझ गए तो बहुत बड़ी चीज बता रहा हूं, नहीं समझ गए तो कम से कम दस बार तो उसको पीछे पीछे करके देख लो, समझ जाओगे मैं क्या बताने की कोशिश करूं। यहां पर भी वन मंथ ही लग रहा है, यहां पर भी वन मंथ ही लग रहा है, लेकिन यहां पर जो चीजें हो रही है वो यहां पर नहीं हुई थी। यहां पर रैली आई थी मार्केट में एक हजार से दो पॉइंट, मतलब वन थाउजेंड रुपीज का यहां पर मोमेंटम आया था पॉइंट का, और यहां पर तेईस रुपए ओनली तीन सौ पॉइंट का मोमेंटम आया है। मतलब डोमिनेशन कौन कर रहा है? डोमिनेशन सेलर्स बार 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 करते जा रहे हैं, बार बार हेवी करते जा रहे हैं, लेकिन वो मार्केट को गिरा नहीं पा रहे हैं। तो कभी भी कभी ना कभी तो डोमिनेशन उनका भी आएगा। अभी बायर्स को डोमिनेशन चल रहा है, मार्केट को धीरे धीरे कर ऊपर ही लेके जा रहे हैं, डोमिनेशन चल रहा है, लेकिन एक दिन सेलर्स का भी तो डोमिनेशन आएगा और उसी दिन का वेट करना है बहुत बड़े प्रॉफिट जनरेट करने के लिए। अभी आप बाइंग करके छोटे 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 प्रॉफिट करते चलो, क्योंकि ऑप्शन बाइंग में यहाँ पर दिक्कत ज्यादा आ रही है, क्योंकि डोमिनेशन जो चल रहा है यहाँ पर जो चल रहा है, यहाँ पर जो डोमिनेशन चल रहा है मार्केट में, ये स्लो स्टडी स्टडी जा रहा है, इसकी वजह से थोड़ा सा ऑप्शन बाइंग में डोमिनेशन थोड़ा सा डिफिकल्टीज आएगा, बायर्स का डोमिनेशन थोड़ा डिफिकल्टीज क्रिएट कर रहा है। एक दिन ऐसा भी आएगा कि जो सेलर भी पैसा बनाएंगे, और बस उसके लिए प्रिपेयर रहो, गलती से जाकर कॉल होल्ड करके मत लेके जाना घर करके, क्योंकि यहां पर दिक्कत ऐसी आने वाली है, एक ही दिन ऐसा आएगा ना कि पूरा कैपिटल मार्केट खत्म कर देगा। बहुत बड़ा गैप डाउन एक ही दिन के अंदर आएगा, पांच सौ, छह सौ, सात सौ, आठ सौ पॉइंट, हजार पॉइंट, और पूरा मार्केट बाइंग का मार्केट का पूरा मोमेंटम एक ही रातों रात खत्म कर जाएंगे। इसके लिए मार्केट जिस जगह पर खड़ा है ना, वहां पर कॉल होल्ड करके घर लेके जाना थोड़ा रिस्की बनने वाला है। धीरे धीरे करके वो रिस्की बनते जा रहा है। यहां से मार्केट निकले थे, यहां तक पहुंचे और फिर यहां से डोमिनेशन चल रहा है धीरे धीरे करके। और ये मोमेंटम में क्या, ये मोमेंटम को छोड़कर मार्केट और भी भाग सकता है। मैं नहीं बोल रहा हूं कि नहीं भाग सकता, जा सकता है, लेकिन चांसेस थोड़े सेलिंग के ज्यादा रखने हैं। सेलिंग के रखने का मतलब है कि जब कंफर्मेशन आएगा गिरने वाला, कंफर्मेशन अभी तक नहीं मिला, इसके लिए मैं नहीं बोल रहा हूं कि सेलिंग करना है। लास्ट वीक में मैंने आपको बताया था कि एक मौका हमें सेलिंग का बड़ा दिख सकता है, लेकिन मार्केट ने क्या किया, मार्केट गया, यहां से मार्केट जा रहा था, मैं सोच रहा था कि मार्केट यहां पर गैप डाउन ओपन हुआ तो जा सकता है, लेकिन मार्केट ओपन ही गैप अप हुआ और फिर से निकल गया। हम कुछ नहीं कर सकते, प्लानिंग के हिसाब से चलेंगे। देखो मैंने अभी जो समझा रखा है, this is completely deep analysis and deep market का अंडरस्टैंडिंग। अगर आप समझ गए होंगे तो आपको काफी बेनिफिट मिल जाएगा। अभी देखो ये जो रेंज क्रिएट हो चुका है, ये रेंज क्रिएट हो चुका है ट्वेंटी वन थाउजेंड। मैं एक बार थोड़ा सा मुझे पहले banknifty के बारे में कुछ बता देता हूँ, आप कंसेप्ट को समझ गए होंगे, ये हर जगह पर काम करता है, कहीं पर भी, तो कोई इशू नहीं है। देखिए अभी फिलहाल के लिए banknifty देखते हो, banknifty कहां पर होल्ड कर रहा है, it is holding from the forty eight thousand, it is holding in the same range like forty eight thousand, forty eight thousand के आसपास ट्रेड कर रहा है। banknifty के पास ऊपर के पास जो पांच सौ पॉइंट का जो स्पेस है, लगभग फोर्टी एट थाउजेंड से लेकर फोर्टी एट थाउजेंड फाइव हंड्रेड तक का एक जो लेवल है, वो सारा लेवल ना मार्केट को थोड़ा सा ज्यादा पेन क्रिएट करने वाला है। तो ट्रेड कैसे करना है, कुछ चीजें लॉजिकली बता रहा हूं, अच्छे से सुनिए।
अगर मार्केट कल यहाँ पर ओपन होने के बाद अगर अपर साइड में निकल जाता है और फिर निकल जाता है 48,000 लगभग 80 के ऊपर मार्केट अगर निकल जाता है, अगर ऐसा कुछ मार्केट अगर क्रॉस करके निकल जा रहा है, तो इस केसेस में आपको क्या करना है, इस केसेस में आप जल्दी से मार्केट को बाय करो। लेकिन जब भी यहाँ पर ऊपर मार्केट जाएगा, एक बार मार्केट बार बार सेलिंग प्रेशर क्रिएट करने की कोशिश करेगा, बार बार थोड़ा सा पेनफुल देगा। सो ट्रेलिंग एसएल के साथ जल्दी जल्दी जाना है। मार्केट यहां से निकल कर निकल रहा है, ट्रेल एसएल कर लो, ट्रेल एसएल कर लो और निकलते चले जाओ। जितना मार्केट जा रहा है उसके साथ साथ चलते जाओ। अगर मार्केट जा रहा है घूम के वापस आकर आपका स्टॉप लॉस हिट कर रहा है तो कुछ ना कुछ प्रॉफिट आप घर लेके चले जाने चाहिए, होल्ड नहीं करना है, कुछ प्रॉफिट आप घर लेके चले जाओगे, कोई दिक्कत नहीं आने वाला। इस बात को आपको ख्याल रख लेना चाहिए कि मार्केट क्या कर रहा है, इस बात को बिल्कुल याद रखो। बहुत बड़ा गैप अप मार्केट अगर कर जा रहा है आज के दिन पे, बहुत बड़ा मार्केट ऑलरेडी गैप अप कर चुका है, तो कल के दिन पे और बड़ा गैप अप करेगा, we don't care about that. करेगा तो क्या प्लान करेंगे डिसाइड करते हैं। अगर कल मार्केट बहुत बड़ा फिर से गैप अप ओपन हो जाए 48,200, 250, 300, मतलब लगभग 100-150 पॉइंट के ऊपर अगर मार्केट गैप ओपन हो रहा है, अगर मार्केट बहुत बड़ा गैप ओपन हो जाए लगभग 400 के ऊपर ही, तो फिर मार्केट में शॉर्ट कवरिंग बनने की कोशिश ज्यादा हो जाएगी। मार्केट क्या करेगा, शॉर्ट कवर करने की कोशिश ज्यादा कर सकता है। मतलब कि 500 के ऊपर ऊपर ही ओपन होना, 48,500, 450, अगर ऐसी जगह पर banknifty कहीं पर भी गैप अप कर जाता है तो ये मौका बहुत तगड़ा बनेगा, बायर्स के लिए एक मौका जरूर मिल सकता है। बस पहले पांच मिनट हमें वेट करना है, बस एक बार पांच मिनट पहले अगर मार्केट ऊपर के लेवल पे होल्ड करके सस्टेन कर जाता है, उसी कैंडल के हाई ऊपर के ऊपर हम क्विक मार्केट को बाय करना प्रेफर कर सकते हैं। लेकिन मार्केट को डोमिनेशन करने दीजिए, मार्केट को गैप ओपन होने दीजिए। अगर इतना बड़ा गैप ओपन हो रहा है तभी हम ये प्लान बना सकते हैं, उसके पहले हमारा कोई प्लान नहीं बनने वाला। इस बात को आपको ख्याल रख लेना चाहिए। हम समझ गए? अगर स्लाइटली गैप ओपन हो जाता है 48,200, 220, 180, ये सारे लेवल के पास हम कहीं पर भी ओपन हो रहे हैं, तो यहां पर हम क्या करेंगे, डायरेक्टली जंप नहीं करेंगे। हम क्या करेंगे, क्लियर प्राइस पैटर्न को वेट करेंगे। कैसे वेट करेंगे, कैसे क्या बनना चाहिए, सोचो मार्केट यहां पर ओपन हुआ, मार्केट एक बार पहले नीचे आने की कोशिश करेगा, पहले यहां पर एक बार नीचे आएगा और सब बायर्स को डराने की कोशिश करेगा। एक बार बायर्स को डरने के बाद फिर यहां पर कोई अगर आपको बुलिश कैंडल दिख जाती है, जैसे बुलिश इंगल्फिंग, हैमर कैंडल कोई दिख जाती है, तो उसी कैंडल के ऊपर आप मार्केट को बाय करने की कोशिश कर सकते हैं। अगर मार्केट यहाँ पर ओपन हुआ, नीचे आया तो ये कंफर्मेशन मिल जाएगा। अगर मार्केट यहां से सीधे वापस ऊपर जाने की कोशिश कर रहा है, मार्केट को डायरेक्टली बाय मत करो, डायरेक्टली बाय मत करो मार्केट को। यहाँ पर गैप अप ओपन होने के बाद मार्केट जा रहा है, डायरेक्टली बाय मत करो मार्केट को। फिर यहाँ पर कोई अगर कैंडलस्टिक पैटर्न प्रॉपर तरीके से दिखे तभी कंफर्मेशन के साथ मार्केट को बाय कर लेना। उसके पहले मार्केट को जल्दबाजी में बाय मत करना, क्योंकि ऊपर के जो 300-400 पॉइंट मुझे दिख रहे हैं, 300 350 पॉइंट ऊपर दिख रहे, वो सारे लेवल्स मार्केट को थोड़े से पेनफुल है। अनटिल अनलेस मार्केट 48,450 500 के पास जब तक banknifty नहीं पहुंचता, थोड़े ये सारे लेवल्स, मतलब ये ऊपर का जो सारा जोन है, ये सारा जोन banknifty के लिए थोड़ा सा परेशानी क्रिएट कर जाएगा। ये जोन थोड़ा सा देखना पड़ेगा, ये जोन थोड़ा सा पेनफुल है। सो इस जोन पे आपका ज्यादा लॉस नहीं होना चाहिए, इसको टेक केयर कर लो। ये जोन ऐसा ही है जैसा मैंने बना के दिखाया है ना, ऐसा ही पूरा थोड़ा सा जाल है, ये आपको कभी भी परेशानी क्रिएट कर सकता है, तो उसको थोड़ा सा समझ लीजिए। अनटिल एंड अनलेस मार्केट बहुत बड़ा गैप डाउन, कोई अनवांटेड सा गैप डाउन 47 47,700 के नीचे 600, ऐसा कोई भी एक अनसर्टनिटी गैप डाउन जो कोई प्लान ही नहीं है किसी के हाथ में, ऐसा कोई अनसर्टन गैप डाउन, मतलब किसी ने प्लान ही नहीं करके बैठा कि ऐसा होगा तो क्या करेंगे। अगर कुछ ऐसा अनवांटेड हो जाता है गैप डाउन मार्केट, तभी हमारे पास यहाँ पर कुछ चीजें दिख जाएगी कि कोई सर्टन अनसर्टेनिटी मार्केट में आएगी और उस अनसर्टेनिटी में हम मार्केट को सेल करने की कोशिश करेंगे। अनटिल अनलेस यहाँ पर हम कोई प्लान नहीं क्रिएट करेंगे। मैं अभी थोड़ी देर पहले Youtube पे लाइव था, मैंने यहाँ पर बता के रखा था, अगर मार्केट यहाँ पर आकर क्लोज कर रहा है और क्रॉस कर रहा है तीन बजकर पांच मिनट के पहले पहले, अभी की बात कर रहा हूँ तीन बजकर पांच, तो अब यहाँ पर एक ट्रेड बन सकता था, लेकिन अभी टाइमिंग बहुत हो चुका है, 21 हो चुके हैं, तो अभी कोई ट्रेड नहीं बनने वाला, छोड़ दो इसको, क्योंकि तीन बजे के बाद ज्यादातर प्रीमियम एडजस्ट होते के लिए टाइम चलता रहता है। वो अब इतना समझ चुके होंगे, इससे ज्यादा डिफिकल्ट प्लान कोई बनाने की जरूरत नहीं है, बस इतना ही सिंपल सा प्लान बनाओ। अनसर्टन गैप, गैप अप मेरे लिए ज्यादा पॉसिबिलिटीज है कुछ अच्छा ट्रेड बनने के लिए, अनसर्टन गैप डाउन मेरे लिए थोड़ा सा ज्यादा पॉसिबिलिटी है कुछ अन बनाने के लिए। फ्लैट ओपन अगर क्रॉस कर रहा है, मैंने आपको ऑलरेडी बता चुका हूं कि ट्रेलिंग एसएल के साथ जल्दी जल्दी चलिए। ओके, चलो निफ्टी को देख लेते हैं। क्या किया, कंप्लीटली यूटर्न ले चुका है, कंप्लीट यूटर्न, सेलिंग क्रिएट किया, डाउन आया, रेंज क्रिएट किया, फिर से डोमिनेशन करके ऊपर के लेवल पे जाकर होल्ड करने की कोशिश करा है। निफ्टी काफी स्ट्रांग है। निफ्टी ने पिछली कैंडल्स कैसी बनाई है, यहाँ पर कैंडल्स, यहाँ पर कैंडल्स, और आज की कैंडल हम इस टाइप की कोई कैंडल बना रहे हैं, इस टाइप की कैंडल कुछ बना रहे हैं लगभग, या फिर थोड़ा बहुत ऊपर यहाँ पर थोड़ा बहुत डंडा हो सकता है, वीक हो सकता है थोड़ा बहुत, ऐसी कैंडल्स बना है। मतलब मार्केट ये प्रूव करा रहा है कि भाई तुम कितना भी मुझे सेल करो, मैं ऊपर ही जाने के लिए रेडी हूं, मैं ऊपर ही जाने के लिए रेडी हूं। इस वजह से निफ्टी क्रॉस है। मैं निफ्टी में आपको ना हमेशा एक चीज बताऊंगा, आने वाले टाइम के लिए थोड़े आठ, एक हफ्ते के लिए, दस दिन के लिए, या फिर इलेक्शन तक की बात कर रहा हूं। आप निफ्टी में जब भी ट्रेड कर रहे हो ना, निफ्टी आप देखोगे ना तो सेलिंग बहुत प्रेशराइज क्रिएट करता है, पहली बार में बहुत प्रेशर क्रिएट करता है और उतना ही ज्यादा रिकवर भी कर जाता है। मतलब निफ्टी काफी स्ट्रांग बिहेवियर कर रहा है। तो निफ्टी में जब भी आप ट्रेड कर रहे हो ना, तो निफ्टी में क्वांटिटी थोड़ी सी कम रखी है, क्योंकि निफ्टी का मोमेंटम स्ट्रांग है, लेकिन निफ्टी अपने हायर लेवल पे होल्ड कर रहा है, एकदम टॉप पे हायर लेवल पे। इसकी वजह से निफ्टी में थोड़ा सा क्वांटिटी को कम करके रखिए और ज्यादा ट्रेड करना है तो banknifty पे थोड़ा सा बुलिश ट्रेड के लिए ज्यादा प्लान क्रिएट कर सकते हो, क्योंकि banknifty का ऊपर की साइड में अभी स्पेस बचा है। 48,000 पे banknifty ट्रेड कर रहा है, अगर 48,000 से निकल जाता है तो 500 तक थोड़ा सा पेनफुल है, फाइव फोर हंड्रेड फिफ्टी के आसपास। उसके बाद अगर निकल जाता है ना, फिर banknifty को कोई रोकने वाला नहीं है, फिर banknifty और मोमेंटम कर सकता है। सारा ज्यादातर पिक्चर जो चल रहा है ना, वो इलेक्शन की वजह से मार्केट में थोड़े से अप एंड डाउन है। तो कल हमारा थोड़ा सा आरबीआई का पॉलिसी भी है, तो आरबीआई का पॉलिसी डोमिनेशन कैसा होता है उस चीजों को भी थोड़ा सा देखना पड़ेगा। तो कल 10 बजे के पहले, मतलब आरबीआई पॉलिसी जब तक नहीं होता तब तक आप कोई ट्रेड मत करो ज्यादातर, क्योंकि थोड़ा सा वॉलेटिलिटी मार्केट में अनसर्टेनिटी बन सकती है, तो उसको संभालो और फिर ट्रेड करो। खूब आप इतना समझ चुके होंगे। मैं मिलता हूं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।